Hey guys, welcome back to my channel Beautybug. I'm back with a new video. So today we will learn about how to apply base on your face. तो मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि बेस कैसे लगाते हैं। बेस लगाने का एक सिंपल तरीका बताऊंगी जिससे आपका बेस बेहद सॉफ्ट रहेगा, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहेगा, बिल्कुल ड्राई नहीं होगा, पैची नहीं होगा। तो वीडियो को लास्ट तक देख, देखते रहिएगा ताकि कोई भी स्टेप आपसे छूट ना जाए। So don't waste the time, let's get started the video. तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको इस तरह का ब्यूटी ब्लेंडर लेना है, ठीक है। इससे हम बेस लगाते हैं, इससे हमारा बेस बहुत सॉफ्ट लगता है, इससे हमारा बेस बहुत अच्छे से हमारी स्किन में ऑब्जर्व हो जाता है। तो आपके पास में ये होना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला काम है हमें इसको ब्यूटी ब्लेंडर को लेना है और इस तरह से पानी ले लेना है किसी भी कंटेनर में और इसमें इस तरह से इसको डुबा देना है, ठीक है। इसको थोड़ा सा हम वेट करेंगे, ठीक है, जब तक ये हमारा पानी में अच्छे से इस जब तक ये पानी को अच्छे से ऑब्जर्व नहीं कर लेता है, इतने हम अपना सीटीएम करते हैं। सबसे पहले बेस लगाने से पहले आपको सीटीएम करना बहुत ज़रूरी है। सीटीएम कैसे करते हैं तो वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। सीटीएम के लिए सबसे पहले अपने फेस को अच्छे से क्लीन करें, ठीक है, अच्छे से वॉश करें with the help of face wash. अपना जो फेस है अच्छे से वॉश करें और उसको वेट टॉवल से डैप डैप करके पोंछ लें, ठीक है। उसके बाद जब आपका फेस अच्छे से क्लीन हो जाए, आपका फेस वॉश हो जाए, उसके बाद में आपको टोनर यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैं गुड वाइब्स का कुकुम्बर टोनर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास में टोनर अवेलेबल नहीं है तो एक ऑप्शन है गुलाब जल का, तो आप गुलाब जल को भी स्प्रे कर सकते हैं अपने फेस पे, ठीक। तो यहाँ पे मैं टोनर यूज़ कर रही हूँ, टोनर apply कर रही हूँ। इस तरह से आपको स्प्रे करना है टोनर को और इस तरह से फिंगर से स्किन में ऑब्जर्व कराना है। इस तरह से रगड़ना नहीं है टोनर को, कभी भी इस तरह से नहीं रगड़ते, फिंगर के हाथ से डैप डैप करके स्किन में ऑब्जर्व कराते हैं ताकि स्किन अच्छे से ऑब्जर्व कर ले आपके टोनर को। टोनर से क्या होता है, आपके जो पोर्स हैं वो मिनिमाइज हो जाते हैं, ठीक है। ये फर्स्ट स्टेप है आपका इस तरह से। सेकंड स्टेप में आपको मॉइस्चराइज़र यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैं ये निविया का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। आपके पास में जो भी मॉइस्चराइज़र अवेलेबल है आप उसको apply कर सकते हैं, ठीक।
आई के ऊपर भी लगाना है, अंडर आई, हर जगह, नेक पे भी, ठीक है। द नेक्स्ट स्टेप है प्राइमर। अगर आपके पास में प्राइमर अवेलेबल नहीं है तो आपके पास में एलोवेरा जेल है, मार्केट वाला जो एलोवेरा जेल होता है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एलोवेरा जेल का यूज़ करके दिखाने वाली हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास पतंजलि का एलोवेरा जेल है, तो मैं इसका यूज़ कर रही हूँ एज अ प्राइमर, ठीक है। इसको भी हम अपने फेस पे अच्छे से apply कर लेंगे। तो हमारा सी टी एम कंप्लीट है। अब बारी आती है बेस की। तो बेस कैसे लगाना है, सबसे पहले अगर जब भी आप अपनी फेस पे बेस लगा रहे हैं तो सबसे पहले आपका जो बेस है आपकी स्किन टोन का होना चाहिए। जब भी आप बेस लेते हैं तो आपको यहाँ पे, अ, बेस को नेक पे लगा के चेक कर लेना है। अगर आपकी स्किन से मैच करता है बेस तो आप परचेज़ करिए, अदरवाइज़ परचेज़ मत करिए। अपनी स्किन टोन से मैच होता हुआ ही बेस आपको अपने फेस पे लगाना है, तभी वो एकदम नेचुरल लगेगा। अगर आप थोड़ा लाइट लगाते हैं या थोड़ा डार्क बेस लगाते हैं अपनी स्किन से तो वो बहुत ज़्यादा आर्टिफिशियल लगता है, अच्छा भी नहीं लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं मेबलिन FITME का बेस यूज़ कर रही हूँ। थोड़ा सा इस तरह से अपने हैंड पे निकाल लेना है इसको आपको। इस तरह से मैंने ये अपने हैंड पे बेस निकाल लिया है और इसको डॉट डॉट करके अपने फेस पे लगाना है आपको। नाउ हमारा जो ब्यूटी ब्लेंडर है वो अच्छे से उसने पानी को ऑब्जर्व कर लिया है, ठीक है। अब इसको हमें निचोड़ना है, अच्छे से इसको इस तरह से निचोड़ देना है। पूरा पानी इसका निकल जाना चाहिए, अदरवाइज़ थोड़ा भी पानी रह जाता है तो हमारे बेस में इंटरफेयर करता है और बेस भी थोड़ा सा ख़राब हो सकता है आपका। तो पानी को अच्छे से निकाल देना है ब्यूटी ब्लेंडर से। अब इससे हमें डैब डैब करके इसको ऑब्जर्व, इस तरह से आपको डैब डैब करना है। इस तरह से आपको रगड़ना नहीं है, इस तरह से आपको डैब डैब करना है, ठीक है। सो नाउ हमारा बेस, अ, ब्लेंड हो चुका है। उसके बाद में हम यूज़ करेंगे concealer, जहाँ जहाँ पे भी हमें हाईलाइट करना है अपना फेस। तो यहाँ पे हम हल्का सा concealer लगाएंगे, यहाँ पे अंडर आई के नीचे, थोड़ा नोज़ पे, थोड़ा सा इधर लिप्स के अराउंड भी, ठीक है। और इसको भी हमें क्या कर लेना है, ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करना है। अगर आपके पास में ब्यूटी ब्लेंडर भी नहीं है तो आप फिंगर से भी इसको ब्लेंड कर सकते हैं इस तरह से।
धीरे धीरे करके। नाउ अब हमें अपने बेस को बेक करना है। आपके पास में अगर कॉम्पैक्ट पाउडर है तो आप उसकी हेल्प से बेक कर सकते हैं अपने बेस को। अगर आपके पास में लूज़ पाउडर है उसकी हेल्प से भी बेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कलर एसेंस का लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ। मेरा बेस बेक हो चुका है। आपने देखा मैंने किस तरह से अपने बेस को बेक किया। आपको ब्रश को आपको ब्रश को इस तरह से नहीं करना है, ब्रश को इस तरह से पाउडर लेके इस तरह से करना है, तो आपका बेस बहुत अच्छे से बेक होगा। अगर आप इस तरह से करेंगे, अगर इस तरह से करेंगे तो वो बेस आपका हट जाएगा, पाउडर भी हट जाएगा वहाँ से। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप प्राइमर के बाद थोड़ा सा फेशियल ऑयल यूज़ करें, इससे आपका जो बेस है बहुत अच्छे से लगेगा। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो मैंने जो अभी मेथड बताया है आप उसकी हेल्प से अपने बेस को तैयार करें, इससे आपका बेस बिल्कुल भी केकी केकी नहीं होगा, लाइंस नहीं पड़ेंगी और बहुत सॉफ्ट बेस बनेगा। जो मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा मेरे चैनल से जुड़ने के लिए और और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए। आपकी जो भी क्वेरी है, क्वेश्चन है तो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन बॉक्स में मुझे कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ मुझे आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों अपनी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे ब्लश लगाना, ब्रॉन्जर लगाना, कंटूरिंग करना, ये सारी चीज़ें हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। तो वीडियो का वेट कीजिए। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।